करेले का सीजन चला जाए उससे पहले बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी karele ki ekadam nai recipe. नमस्ते, मेरा नाम है अंजलि और आप देख रहे हैं cook with apni rasoi। आज मैं बनाने जा रही हूँ karele ki ekadam nai recipe. इस रेसिपी को देखने के बाद करेले की बाकी सारी रेसिपी आप भूल जाएंगे बनाना। तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम करेला ले लिया है और इसे ऊपर से छीलना नहीं है, डायरेक्ट इसके आगे पीछे का हिस्सा काट कर हम इसे बिल्कुल स्लाइस में काटेंगे गोल गोल कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। ये करेले की रेसिपी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। गारंटी है मेरी, आपके घर के बच्चे भी मांग मांग कर करेले की ये सब्जी खाएंगे। तो देखिए इसी तरीके से सारे करेलों को मैंने काट लिया है। अब इसे एक चम्मच नमक डालकर हम साइड में रख देंगे आधे घंटे के लिए। देखिए बिल्कुल बराबर स्लाइस मैंने काट लिया है करेले का। आप चॉपिंग बोर्ड पर भी काट सकते हैं या बिना चॉपिंग बोर्ड के जिस तरीके से मैंने काटा है वैसे भी काट सकते हैं। आइए इसमें मिला देते हैं एक चम्मच भरकर नमक और इसे आधे घंटे के लिए साइड में रख देते हैं। बाकी की चीज़ें देख लेते हैं इस करेले की रेसिपी को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो नमक डालने के बाद इस तरीके से करेले को मिक्स कर दें नमक के साथ, ताकि इसका जो भी कड़वापन है वो पहले ही निकल जाए और हमारे जो करेले हैं वो बिल्कुल भी कड़वे ना बने। तो मीडियम साइज़ के प्याज का इस्तेमाल करूंगी इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं। तो इसे अच्छे से छील कर धो कर इसे दो हिस्सों में करके पतले पतले स्लाइस में काट लेंगे। इस तरीके का कटा हुआ प्याज करेले में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पर 500 ग्राम करेले बनाने के लिए मैं दो मीडियम साइज़ के प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप ये रेसिपी एक किलो करेले के साथ बना रहे हैं या फिर 250 ग्राम करेले के साथ, तो प्याज उसके हिसाब से आप डालें। तो देखिए इसी तरीके से बारीक बारीक हमें प्याज को काट लेना है, दोनों प्याज को। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, लेकिन अगर आप इस रेसिपी को इस तरीके से बनाएंगे तो आपके घर में जो करेले नहीं खाते हैं वह भी मांग मांग कर खाएंगे। देखिए दोनों प्याज को मैंने यहाँ पर काट लिया है इस तरीके से। अब इसे अलग-अलग कर देंगे थोड़ा सा। प्याज के बाद हमें चाहिए इस रेसिपी को बनाने के लिए चार छोटे चम्मच दही, ये फ्रेश दही है। आइए अब आधे घंटे बाद करेले को देखते हैं कि क्या हाल चाल है इनके। तो करेले थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और थोड़ा सा पानी भी छोड़ दिया है करेले ने। अब हम इसमें डालेंगे भर कर गुनगुना पानी और दो चार मिनट के लिए इसे साइड में रख देंगे ढककर। इस तरीके से जब आप करेले बनाएंगे तो आपको ज़्यादा देर करेले में नमक लगाकर रखने की ज़रूरत नहीं है। आधे घंटे के अंदर जो आपका करेला है वो बिल्कुल कड़वापन छोड़ देगा तो इसके अंदर मैंने गर्म पानी ऐड कर दिया है और थोड़ा सा इस तरीके से भिगो देना है हमें करेले को गर्म पानी में। तो आइए अब इसे साइड में रखकर बाकी की तैयारी करते हैं इस सब्जी को बनाने के लिए। तो यहाँ पर जो करेला है वो मैं बना रही हूँ सरसों के तेल में, और सरसों का तेल में जब करेले बनते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर आता है। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच तेल में आधा छोटा चम्मच जीरा ऐड कर दिया है। जीरा जब थोड़ा सा गोल्डन हो जाए तो इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज। अगर आप ये रेसिपी हरी मिर्च के साथ बनाना चाहते हैं, लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं, तो इसी टाइम पर आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं इसमें। प्याज को दो से ढाई मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है हमें। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे करेले। तो करेले में जो हमने पानी डाला था उस पानी को फेंक कर दो से तीन बार नॉर्मल टेम्परेचर के पानी से धोकर मैंने साइड में रख लिया है। देखिए प्याज को भूनते हुए दो से ढाई मिनट हमें हो गया है। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे करेले। इस करेले की रेसिपी को बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है और इस रेसिपी को आप स्टोर करके भी तीन से चार दिनों के लिए रख सकते हैं फ्रिज में। सारे करेले ऐड करने के बाद इसे तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बाकी के मसाले। नॉर्मल से मसालों के साथ इस रेसिपी को मैं बना रही हूँ। यहाँ पर मैं लहसुन का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। अगर आप चाहें, आपको ज़्यादा लहसुन खाना पसंद है तो आप इस रेसिपी में प्याज के साथ लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। बिना लहसुन के भी ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी। तो देखिए यहाँ पर जो मैं मसाले यूज कर रही हूँ उसमें है मेरे पास एक छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च, धनिया पाउडर, नमक और यहाँ पर सौंफ का पाउडर मैंने दो बड़े चम्मच लिए हैं। दही मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये चार छोटा चम्मच दही भी ऐड करूँगी मैं इस करेले में। तो दो से तीन मिनट हो गए हमें इस करेले को तेज़ आंच पर फ्राई करते हुए। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो मसाले हमने अभी आपको दिखाए हैं, वही मसाले हमें एक साथ ऐड कर देना है। मसालों को ऐड करने के बाद हम इसे ढक कर पकाएंगे चार से पाँच मिनट के लिए। लो टू मीडियम फ्लेम रखें गैस का और इसे अच्छे से पकने दें। चार से पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे कि करेला बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया और अच्छे से पक गया है। उसके बाद हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। कुक विद अपनी रसोई के माध्यम से अगर आप ये रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए हर रोज़ एक ऐसी रेसिपी लेकर आती हूँ जो कम समय में तो बनती है, साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी बनकर तैयार होती है। अब इसे ढककर हमें चार से पाँच मिनट के लिए पकने देना है और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये करेले कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो इसका ढक्कन हटाकर अब इसे मैं चलाऊंगी वापस और देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है करेले में और बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है करेला। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो करेलों के बीच में थोड़ा सा जगह बना लें और उसके बीच में डाल दें दही। दही डालने के बाद तेज़ आंच पर एक से डेढ़ मिनट के लिए इस करेलों को फ्राई करना है। उसके बाद ऐड करेंगे हम सौंफ का पाउडर और एक चम्मच आमचूर्ण पाउडर। आपके घर में जब ये बच्चे करेले खाएंगे तो उनका आज से फेवरेट हो जाएगा करेला, क्योंकि करेले का नाम सुनते ही बच्चों के मन में ये रहता है कि करेले हैं तो कड़वे ही होंगे, लेकिन ये करेला बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा। अगर आप इसी तरीके से सेम रेसिपी अपने घर पर ट्राई करते हैं तो कभी भी आपके करेले कड़वे नहीं बनेंगे, ये गारंटी है मेरी। मेरे बच्चे भी पहले करेले बिल्कुल नहीं खाना पसंद करते थे, लेकिन इस तरीके से जब मैं करेले बनाकर उनको देती हूँ तो वो स्कूल के टिफ़िन में भी करेले ले जाना पसंद करते हैं और पूरा टिफ़िन खा कर आते हैं बच्चे। देखिए यहाँ पर मैंने सौंफ का पाउडर और आमचूर्ण मिक्स कर रही हूँ इस karele ki sabji में। उसके बाद हमें सिर्फ एक मिनट के लिए तेज आंच पर फ्राई करना है करेले को और हमारे जो करेले हैं वो बनकर तैयार हो जाएगा। अगर अभी तक आपने मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ भी मुझे फॉलो ज़रूर करें। मैं आपके लिए वहाँ पर भी बहुत ही tasty tasty recipe, kitchen hack और किचन टिप्स की वीडियोस लेकर आती रहती हूँ। तो करीब 10 से 12 मिनट में हमारे ये करेले बनकर तैयार हो गए हैं। कितना अच्छा कलर आ गया है इसमें और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है इसमें से। उलट पलट कर इसे अच्छे से एक मिनट तक तेज आंच पर फ्राई करें और इसे गर्मा गर्म सर्व करें रोटी, पराठे या दाल चावल के साथ। Cook with apni rasoi के माध्यम से मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपके लिए ऐसी रेसिपी लेकर आऊँ जिससे आपका समय भी बचे और खाना बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी बने। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो आप इस रेसिपी को शेयर भी कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से अपने फ्रेंड्स, फैमिली और रिश्तेदार के साथ। तो देखिए 10 से 12 मिनट में हमारे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट करेले बनकर तैयार हो चुके हैं। अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करते हैं तो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर मेरे साथ शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल के द्वारा कोई अपनी पसंद की रेसिपी देखना चाहते हैं तो वह भी मुझे कमेंट ज़रूर करें। वीडियो आपको अच्छी लगी है, यूज़फुल है तो आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी ही और रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरी कोई भी नई रेसिपी आपसे कभी ना छूटे, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए। झटपट बनने वाली करेले की ये एकदम नई रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।